ये वीडियो थोड़ी सी खास है क्योंकि इस वीडियो में हम कंपैरिजन करेंगे दो सबसे अच्छी Portable ACs का। एक है Blue star की तरफ से और दूसरी है Lloyd की तरफ से। जहां अभी तक हम स्प्लिट या विंडो एसी यूज़ कर रहे थे, वहीं अब Portable ACs भी आ चुकी हैं और Portable ACs में दो सबसे अच्छी ACs हमने सिलेक्ट की हैं। तो इस वीडियो में ये क्लियर होगा कि कौन सी Portable AC best है। चलिए आगे बढ़ते हैं और कंपैरिजन शुरू करते हैं। डिज़ाइन की अगर बात करें तो यहाँ पर मुझे Blue star का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगा है कंपेयर टू Lloyd। यहाँ पर स्टील की बॉडी यूज़ की गई है, जबकि Lloyd में प्लास्टिक यूज़ किया गया है। ये दोनों ही वन टन की एसी है और दोनों में ही R four one zero gas use की गई है और ये दोनों ही रिमोट कंट्रोल है। बट Lloyd के अंदर थोड़े से एडवांस फीचर्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि टाइमर सेटिंग और स्मार्ट एलईडी, जबकि Blue star में only sleep mode and power on off का ही सिस्टम दिया गया है, जो कि Lloyd की एसी में भी है और इसी के साथ कुछ एडवांस फीचर्स भी हैं। और Lloyd में हमें हंड्रेड परसेंट कॉपर मिल जाता है, which is very best compare to aluminium, जबकि Blue star में हंड्रेड परसेंट कॉपर नहीं मिलता। मतलब कि कॉपर तो यूज़ किया गया है बट वो प्योर नहीं है, कहीं ना कहीं उसमें एल्यूमिनियम वगैरह भी यूज़ किए गए हैं। दोनों में ही सेल्फ डायग्नोसिस का भी सिस्टम है और साथ ही हमें Lloyd में एक और प्लस पॉइंट मिलता है कि इसमें बैक्टीरिया एंड डस्ट के लिए अलग से फिल्टर्स यूज़ किए गए हैं, जबकि Blue star में ओनली डस्ट फिल्टर मिलता है। बट एक प्लस पॉइंट हमें Blue star में भी मिलता है, वो है durability, which is most important. जी हाँ, Blue Star is more durable compare to Lloyd, क्योंकि Blue star में हाइड्रोफिलिक गोल्डन इवेपोरेटर यूज़ किया गया है और साथ ही हाई एफिशिएंसी रोटेटिंग कंप्रेसर भी यूज़ किया गया है, जबकि Lloyd के अंदर वही नॉर्मल इवेपोरेटर और कंप्रेसर यूज़ किए गए हैं। So guys, Blue Star is more durable. अब अगर इनके नॉइज़ लेवल की बात करें जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो नॉइज़ लेवल इन दोनों में ही अप्रोक्स फिफ्टी डेसिबल रहेगा, जो कि ज़्यादा है स्प्लिट एसी से। एक इन्वर्टर स्प्लिट एसी में नॉइज़ लेवल रहता है अप्रोक्स ट्वेंटी टू थर्टी डेसिबल्स। और चलिए अगर हम इन्वर्टर भी हटाते हैं, अगर नॉन इन्वर्टर एसी भी यूज़ करते हैं तो उसमें भी फोर्टी टू फोर्टी फाइव डेसिबल तक नॉइज़ लेवल रहता है। बट यहाँ Portable AC में नॉइज़ लेवल थोड़ा सा ज़्यादा है। और अगर प्राइस की बात करें तो Blue star portable AC की प्राइस है अप्रोक्स ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़, जबकि Lloyd portable AC की प्राइस है अप्रोक्स थर्टी थाउजेंड रुपीज़। तो यहाँ पर प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस है, Lloyd की प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा है। वैसे इनकी प्राइस कभी भी अप डाउन होती रहती है, तो हम आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करवा देंगे, आप वहाँ से इजीली इनकी प्राइस चेक कर सकते हैं और वहीं से इजीली परचेज भी कर सकते हैं। अब अगर ओवरऑल बात करें तो Blue star का डिज़ाइन थोड़ा सा अच्छा है, स्टील बॉडी यूज़ की गई है, ड्यूरेबल है और प्राइस भी कम है। और इन दोनों का ही डायमेंशन भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। Lloyd की बात करें तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट कॉपर मिल जाता है, साथ ही इसके रिमोट में भी फीचर्स अच्छे दिए गए हैं, बैक्टीरिया फिल्टर यूज़ किया गया है, बट इसकी प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा है। सो गाइस ओवरऑल दोनों ही ACs अच्छी है, बट थोड़ी सी अच्छी मैं कहूँगा Blue Star, क्योंकि यहाँ पर हमें कम प्राइस में एक ड्यूरेबल एसी मिल जाती है। और आपको कौन सी एसी बेस्ट लगी वो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ओवरऑल दोनों ही ACs का हमने कंपेरिजन कर दिया है और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं और आप हमें Instagram और Telegram पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, ऐसी ही यूजफुल वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक भी कर देना। चलिए अब आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।